हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं poha. poha तो आपने बहुत खाया होगा, लेकिन मैं आज कुछ अलग तरीके से poha बनाऊंगी, जिससे आप अगर इस तरीके से poha बनाएंगे तो आपके भी poha बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल खिले खिले बनेंगे। तो चलिए कैसे बनाते हैं इस पोहे को, स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमने ले ली है एक कटोरी poha ले लिया है यहाँ पे, इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो ये है, ये देखिए मोटा poha है ये, बाज़ार में इस तरीके से मोटा poha ही यूज़ होता है। तो सबसे पहले हम ले लेंगे चलनी, चलनी में हम पोहे को ट्रांसफ़र कर लेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। पानी रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। इस तरीके से नीचे लगा लेंगे हम एक बड़ी सी थाली, जिससे पानी इसमें भरा रहेगा। और ज़्यादा हमें नहीं poha इसे पानी में डालना है, बस हमने पानी डाला है। और फिर इसको थोड़ा सा हम इस तरीके से हाथों से अच्छे से कर लेंगे, चला लेंगे पोहे को। फिर हम उठा लेंगे चलनी को, जिस थोड़ी देर ही रखें, ज़्यादा नहीं, वरना poha हमारा ज़्यादा गीला हो जाएगा तो वो एक एक poha नहीं बनेंगे। तो ये देखिए चलनी में नीचे पानी रह गया है और पोहे हमारे ऊपर रह गए हैं। अब इसको हम रख देंगे साइड में। यहाँ रख ली हमने कढ़ाई, कढ़ाई में हम तेल डाल देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है, तो इसमें अब मैं डालूँगी बारीक वाली राई। इससे poha काफ़ी बढ़िया बनते हैं। और ये है जीरा, थोड़ा इनको हम कड़कने देंगे। इसमें मैं डाल दूँगी हरी और लाल मिर्च दोनों। थोड़ा सा इसको हम भून लेंगे मिर्ची को। फिर इसमें हम डालेंगे कड़ी पत्ते, इसको भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। फिर इसके बाद हम डालेंगे मूंगफली के दाने, इसको भी थोड़ा सा हमने चला लिया है। फिर इसमें हम डालेंगे एक आलू जो मैंने बारीक चॉप कर लिया था। आलू को डालने के बाद फिर इसमें हम डाल देंगे मटर के दाने। मैं रेनू आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पे अच्छी रेसिपियाँ देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन क्लिक करना ना भूलिएगा। तो यहाँ पे हमने इसको मटर और आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हमने डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, ज़्यादा नहीं, हल्का सा, जिससे आलू पकेंगे अच्छी तरीके से। अब इसको हम चला देंगे और गैस की फ्लेम कम कर लेंगे और ढक के थोड़ी देर इसको हम पकने देंगे, जब तक कि ये देखिए ये poha हम देखते हैं एक एक हो चुके हैं। ये देखिए बिल्कुल एक एक poha हो गया है, दिख रहा होगा आपको। इसको हम इस तरीके से ऊपर नीचे कर लेंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, क्यों हमने अभी आलू में अभी नमक डाला हुआ है, इसलिए थोड़ा सा नमक डालें और इसको इस तरीके से चला लेंगे, जिससे नमक अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब इसको हम खोलेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी।
अभी हमारे आलू नहीं पके हैं तो इसमें अभी हम हल्दी डाल देंगे आधी चम्मच और अच्छे से मिक्स कर लेने हैं हमें, जिससे हल्दी अच्छे से मिक्स हो जाए इसमें। और फिर इसको ढक के फिर पकने। तो यहाँ पे देखिए ये हमने हल्दी डाल के अच्छे से इसको पका लिया है, आलू भी अच्छे से पक चुके हैं। तभी इसको अच्छे से चला देंगे हम और फिर इसमें अब poha डाल देंगे। बिल्कुल एक एक poha बन के रेडी हुआ है। एक बात और बता दूँ, अगर आप भाप के पोहे बना रहे हैं तो इसी तरीके से पोहे को गलाएं, भिगोएं पोहे को, तभी भाप के पोहे भी आपके इसी तरीके से अगर भिगोएंगे तो काफ़ी बढ़िया बनेंगे, एक एक बनेंगे। तो इसको हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर रहे हैं पोहे को, जिससे poha हमारे अच्छे से मिक्स हो जाएं और बढ़िया गर्म भी हो जाएं। तो इस टाइम गैस की फ्लेम को हम कम ही रखेंगे। तो यहाँ पे poha हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से पानी के छींटे देंगे, ज़्यादा नहीं। यहाँ पे poha में हमने पानी के छींटे दे दिए हैं और अच्छे से इनको हम मिक्स कर लेंगे, जिससे ये हमने जो पानी के छींटे दिए हैं, जिससे poha हमारे एक एक बढ़िया और हो जाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे नींबू, चारों तरफ नींबू का रस डाल दिया है हमने। अब इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ और पोहे को अच्छे से फिर से हम मिक्स कर लेंगे, जिससे हमारा poha अच्छे से मिक्स हो जाए और गर्म भी बढ़िया तरीके से हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ये poha हमारा बनके रेडी हो चुका है। काफ़ी बढ़िया poha है, टेस्ट में भी बढ़िया और एक एक poha बनके रेडी हुआ है। तो इनको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये देखिए हमारे गर्मा गर्म पोहे तैयार हैं। इसको हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं। अगर आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। बाय बाय, फिर मिलती हूँ।